So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Redmi phone में अगर आप कोई एप्लीकेशन को या फिर कोई एपीके को डाउनलोड करते बट वो इंस्टॉल नहीं होती है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके Redmi के फ़ोन में डाउनलोड ऐप इंस्टॉलेशन में, तो आप लोग एक बार अपने Redmi phone को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो सेकंड आपको जाना होगा अपने Redmi device के सेटिंग्स पे एंड यहाँ पे हम लोग होम स्क्रीन पे क्लिक करेंगे, आ, या फिर यहाँ पे अगर आपको ये फीचर ना मिले तो आपको सिंपल सर्च कर देना होगा रीसेट। ठीक है, रीसेट आप लोग को सर्च करना है। फर्स्ट वाली सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे देखिए होम बटन के जस्ट ऊपर में आपको आपको ऑप्शन मिलेगा रीसेट सेटिंग्स का, तो आपको अपने Redmi device की जो सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। ठीक है, इसमें जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, then आपकी प्रॉब्लम भी सॉर्ट आउट हो जाएगी। इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। Okay, so topic is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.